Hello friends, welcome to kidsstudycorner. आज मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ 50mostcommonwords जिनको बहुत ज़्यादा अगर आप इंग्लिश की कोई भी पोएम रीड करवाते हैं बच्चों को या स्टोरी रीड कराते हैं उनका बहुत ज़्यादा बार यूज़ होता है। इनको हम sightwords भी बोलते हैं, जो वर्ड्स बार बार यूज़ होते हैं, यानी कि आप कोई स्टोरी रीड करते हैं या आप कोई पोएम रीड करवाते हैं बच्चों को और जो वर्ड्स बार बार यूज़ होते हैं उनको हम sightwords भी बोलते हैं। ओके, सो मैं आपके साथ में आज जो है मोस्ट कॉमन जो है 50 वर्ड्स शेयर करने वाली हूँ। सो फर्स्ट वन जो है हमारा आज का वो है जैसा। जैसा के लिए हम यूज़ करते हैं एज, एज मीन्स जैसा। नेक्स्ट है मैं, मैं यानी कि आई, मैं अगर अपने बारे में बताना चाहूँ तो आई, ठीक है। नेक्स्ट है उसके बाद में उसके यानी कि हिज, उसके his. Next है की, की मीन्स that, that means की। ओके, फिफ्थ है हमारा वह। अगर हमें किसी बॉय के लिए बोलना है या फिर हमें किसी मैन के लिए बोलना है तब हम ही बोलते हैं। अदरवाइज अगर हमें वह बोलना है बट हमें गर्ल के लिए बोलना है तो हम she use करते हैं। सिक्स नंबर पे है था यानी कि वॉज, वॉज मीन्स था। नेक्स्ट है के लिए, फोर, फोर जब यूज होता है उसका मीनिंग होता है के लिए। एट नंबर पर है ऑन, ऑन मीन्स पर, आर मीन्स है, जब ज़्यादा चीज़ों के बारे में बताते हैं तब है। साथ with, W I T H with. Next है इलेवन नंबर पे हमारा वे यानी कि दे, हो मीन्स बी, पर एट, एट मीन्स पर, एक, वन। इसके बाद में है यानी कि हैव, अगर कोई चीज़ आपके पास में है उसके लिए भी आप हैव का यूज़ कर सकते हैं, हैव को यूज़ करते हैं, ठीक है। सिक्सटीन नंबर पे जो है हमारा वर्ड है वो है इस। इसके लिए हम यूज़ करते हैं this. This को हम यह के लिए भी यूज़ करते हैं और इसके लिए भी यूज़ करते हैं, ठीक है। सेवन नंबर, सेवनटीन नंबर पे जो है हमारा वर्ड है वो है से यानी कि फ्रॉम, फ्रॉम मीन्स से। ये एक चीज़ मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जो छोटे छोटे से ही वर्ड्स होते हैं बट अगर आप अपने बच्चों की इंग्लिश को इम्प्रूव करना चाहते हैं तो इन छोटे छोटे वर्ड्स का मीनिंग भी बच्चों को पता होना ज़रूरी है, इसीलिए आपको मैं हिंदी में भी लिख के दे रही हूँ। नहीं तो sightwords आप खाली इंग्लिश में बच्चों को सिखा सकते हैं, कोई इशू नहीं है। एटीन नंबर पे है द्वारा यानी कि बाय, किसी चीज़ से भी बोल, इसको हम से भी बोलते हैं बाय भी बोलते हैं। गरम means hot and word means, word means हो गया हमारा जो है, अ, शब्द, ठीक है, वर्ड यानी कि शब्द हमारे। नेक्स्ट जो है ट्वेंटी वन पे है लेकिन, बट। ट्वेंटी वन पे हमारा लेकिन यानी कि बट। उसके बाद में जो हमारा आता है वो है ट्वेंटी टू पर क्या, what means क्या। ट्वेंटी थ्री पे है हमारा वर्ड वो है कुल, कुछ, सॉरी ट्वेंटी थ्री पे जो हमारा वर्ड है कुछ, कुछ मीन्स होता है सम, कुछ मीन्स होता है सम। ट्वेंटी फोर्थ नंबर पे जो हमारा नंबर आज का जो वर्ड है वो है हैं, है यानी कि इज। हम जब किसी भी single person, single thing, single किसी भी ऑब्जेक्ट के बारे में बोलते हैं हम बोलते हैं इज। यह यानी कि इट, यह मीन्स हो गया it. ट्वेंटी सिक्स पर जो हमारा वर्ड है आज का वो है आप। आपके लिए हम यूज करते हैं यू। यू को हम तुम के लिए भी यूज करते हैं और आपके लिए भी यूज करते हैं, दोनों के लिए यूज कर सकते हैं, ठीक है। या, या मीन्स हो गया और, जहाँ पे आपको ऑप्शंस अगर आपको बच्चों को बताना है ऑप्शन देने के लिए कि दो चीज़ें चूज़ करनी है, आप ये ले सकते हो या फिर ये ले सकते हो वहाँ पर और। था, इसको हम पास्ट टेंस में यूज़ करते हैं। हेड, हेड मीन्स था, यानी कि कोई चीज़ के पास में थी। द, द भी हमारा साइट वर्ड होता है, बहुत ज़्यादा यूज होता है, बट इसका कोई मीनिंग नहीं होता है, इसको हम पर्टिकुलर जगह पर यूज करते हैं। की ऑफ, की ऑफ, ऑफ का मीनिंग हो गया की। थर्टी वन जो है हमारा वो है तक, यानी कि टू, तक यानी कि टू। थर्टी टू पे है हमारा आज का जो है वो है और, और मीन्स एंड, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा वर्ड्स आते हैं, ये वही वर्ड्स हैं और इससे आपके बच्चों की इंग्लिश हंड्रेड परसेंट इंप्रूव होगी ही होगी। नेक्स्ट है एक, एक यानी कि वन, और हम दूसरा क्या बोलते हैं एक के लिए ए, और हम एन भी बोलते हैं। अगर हमारा कोई भी वर्ड कॉन्सोनेंट से स्टार्ट होता है तो हम ए लगाते हैं, वॉवल से स्टार्ट होता है तो हम एन लगाते हैं। मैं यानी कि इन, हम यानी कि वी, we means होता है हम, ठीक है। इस तरीके की जो वर्ड्स हैं बच्चों को सिखाने बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। नेक्स्ट हमारा जो नंबर आता है नंबर थर्टी सिक्स, तो थर्टी सिक्स पे है कर सकते हैं। जब भी हम बोलना चाहते हैं कि मैं ये काम कर सकता हूँ या हम ये कर सकते हैं, वो ये कर सकते हैं, हर जगह पर हम यूज़ करते हैं कैन का। और ये बहुत सिंपल और इजी सेंटेंस बनाने के लिए भी आप बच्चों को दे सकते हैं, क्योंकि can say बहुत ईजी ईजी और सिंपल सिंपल सेंटेंसेस बन सकते हैं। उसके बाद में है थर्टी सेवन नंबर पे आउट। आउट मीन्स होता है बाहर, बाहर या फिर आउट, ठीक है। नेक्स्ट है अन्य, अन्य मीन्स अनदर या अदर, अनदर भी बोलते हैं हम अन्य के लिए और अदर भी बोलते हैं, ठीक है। अनदर का मतलब होता है एक और, और अदर मीन्स अन्य। थे मीन्स वर, जब हम प्लूरल के लिए यूज करते हैं यानी कि एक से ज़्यादा व्यक्तियों के लिए या एक से ज़्यादा चीज़ों के लिए पास्ट में थे बोलना चाहते हैं तब हम वहाँ पे वर का यूज़ करते हैं। उसके बाद में है जो, जो यानी कि विच। मैं एक और चीज़ बोलते हैं, विच का मतलब कौन भी होता है, बट आप कंफ्यूज मत होइएगा, अगर ये सेंटेंस के बीच में आते हैं तो इसका मीनिंग हो जाता है जो। उसके बाद में फोर्टी वन पर करना यानी कि डू, कर कोई काम या करना डू, ठीक है। उनके मीन्स there, उनके, देयर. समय अगर आपको बताना है, समय की चीज़ें बोलना है टाइम, ये बहुत ज़्यादा यूज होते हैं बच्चों के लिए बोलने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट है अगर, इफ, अगर मैं वहां जाता, if I go there, है ना। इस तरीके से छोटे छोटे सेंटेंसेस आप बच्चों को बुलवा सकते हैं। होगा, इसको हम यूज करते हैं फ्यूचर टेंस के लिए। नेक्स्ट है हमारे पास में फोर्टी सिक्स नंबर पर कैसे, यानी कि हाउ, कैसे। फोर्टी सेवन नंबर पर है हमारे यहाँ कहाँ, सेड उसने कहा, सेड उसने कहा, कहा मतलब पास्ट में जब उसने कहा, सेड। फोर्टी एट पे है एक यानी कि एन, प्रत्येक यानी कि ईच, ई ए सी एच, यहाँ पे एच जो है क्लियर नहीं हुआ है उसके लिए सॉरी, ईच यानी कि प्रत्येक, ई ए सी एच। बताना टेल। I hope आपके लिए वीडियो जो है इम्प्रूव करेगी आपके बच्चों की स्पेलिंग्स को ठीक करने के लिए भी और बच्चों की जो है स्पीकिंग को भी ठीक करेगी। और अगर आप चाहते हैं इसे और sightwords मैं आपके साथ में शेयर करूँ, आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। Thanks for watching.